दोस्तों फेमस होना हर कोई चाहता है चाहे हो लोगों के बीच में हो या फिर किसी सोसल मेडिया पर आखिर कौन नहीं चाहता है कि वो एक सेलिब्रिटी बने पर यह हर किसी के नसीम में नहीं होता है क्योंकि सेलिब्रिटी बनने के लिए नसीम का होना ज़लुरी है कुछ ऐस से भी लोग होते हैं जो रातो रात फेमस हो जाते हैं तो आज की इस वीडियो में हम लोग 10 ऐसो लोगों के नाम जानेंगे जो रातो रात इस्टार बन गए नमबर 10 और सत्खान इन्हें होट चाय वाले के नाम से भी जान जाता है मामल से चाय बेजने वाले इंसान की फोटो किसी ने किलिक करके इंटरनेट पर डाल दी और इंटरनेट ने इन हैं रातो रात इस्टार बना दिये और और सत्खान रात तो रात इस्टार बन गए सुनिल कुमार को आज भी लोग जानते हैं सुनिल कुमार ने केवी सी में पांस करड़ो रुपए जित कर अपना नाम रोशन कर दिया और सुनिल कुमार रातो रात फेमस हो गए नमबर एट साइमा हुसेन जो एक स्टुडेंट है जो अपने किस्मत और खुबसूरती के बज़ा से रातो राते स्टार्ड बन गई दरसल सारुक खान अपने फिल्म के परमोसन के लिए एक कॉलेज में गए थे और उन्होंने कॉलेज के स्टुडेंटों के साथ सेल्फी ली और उसे अपने सोसल मीडिया पर पोस्ट कर दी सोसल मीडिया पोस्ट करने का बाद सारुक खान के बजाए साइमा खान को ज्यादा पसंद किया गया जिसके चलते उन रातो राते स्टार्ड बन गई नमबर सेवेन गरीमा चौरसिया अपने टिक टोक के वीडियों के चलते रातो राते स्टार बन गई नमबर सेख्स कुरुसरुम सेठा जो नैपाल के राने वाली है इनोंने अपने कोलेज के छूटियों में अपनी परिवार वालों का हात बटाने के लिए सबजिया बेच रहे थी तबी किसी ने इनका फोटो क्लिक करके सोसल मेडिया पर डाल दिया और उसके बाद इन्हें सु सोसल मेडिया पर पोस्ट कर दिया जिसके बज़ा से यह एक सिलिब्रिटी बन गई नमर फोर मिस्टर फैसू मिस्टर फैसू टिक टोक फोर अपने दोस्तों के साथ वीडियो बनाते थे पर उनको कम पसंद किया जाता था बाद में उनके एक दोस्त ने चला दी कि तुम सूरी आवाज की नाम से भी जानी जाती है नमर टू अमत सा पसितानी के रहने वाले थोटा सा बच्चा है टिक टोक पर काफी ज्यादा वारल हुआ नमर वन के पहले हमारा एक टार्गेट है इस्टी फैक्ट के इस यूट्यूब फैमिली को एक मार्ट से पहले दस से लोगों का यूट्यूब फैमिली बनाना है तो प्लीज लाल कलर के बटन को दबा कर आप भी इस फैमिली का मेंबर बन जाईए और हाँ पास में बने बाइबाई एंड टेकियर